सार्वभौम सार्वजनिक वितरण प्रणाली लागू। कांग्रेस सरकार बनने के बाद जो राशन कार्ड बनाना है उसके बारे में नई अपडेट आई है। कब से नया राशन कार्ड बनेगा, कितना नए राशन कार्ड बनाए जाएंगे, जो पहले राशन कार्ड है उसका क्या होगा, इस इन प्रश्नों का जवाब आपको इस वीडियो में देंगे। और आधार, जो राशन कार्ड बनाने का आधार है उसका क्या है, इसमें भी बात करेंगे। भूपेश बघेल सरकार द्वारा जो है घोषणा की गई है कि नए राशन कार्ड बनाए जाएंगे और कितने राशन कितने राशन कार्ड बनाएंगे ये भी बताया गया है। और पहले का जो राशन कार्ड है उसका क्या होगा इसके बारे में भी बात करेंगे। आपके सवाल हो सकते हैं, ये जानते हैं आपके सवाल का आंसर यह हो सकता है। सार्वभौम सार्वजनिक वितरण प्रणाली लागू करने के लिए जो है डेट दो अक्टूबर को निर्धारित की गई है, जो कि गांधी जयंती है। दो अक्टूबर से नया राशन कार्ड बनाया जाना है। इसमें पैंसठ लाख नया राशन कार्ड बनाया जाएगा। जो अंठावन लाख पुराने राशन कार्ड है उसका पहले नवीनीकरण होगा और एपीएल के नए राशन कार्ड भी बनाए जाएंगे। एपीएल राशन कार्ड जो है नया इसमें जोड़ा गया है। पहले जो सार्वजनिक वितरण प्रणाली लागू था उसमें एपीएल को राशन नहीं दी जाती थी, लेकिन इस बार जब दो अक्टूबर से नया राशन कार्ड बनाना प्रारंभ किया जाएगा तो एपीएल के राशन कार्ड भी बनाए जाएंगे। जो नई प्रणाली है सार्वभौमिक सार्वभौम सार्वजनिक वितरण प्रणाली का, उसमें गुड़ वितरण किया जाने किया जा सकता है। इस पर जो है विचार किया जा रहा है कि इस बार गुड़ वितरण किया जाएगा। जो नया राशन कार्ड बनाया जाएगा उस दौरान वोटर आईडी और आधार कार्ड का मिलान किया जाएगा। वोटर आईडी और आधार कार्ड के आधार पर ही जो है नए राशन कार्ड बनाए जाएंगे और पुराने राशन कार्ड का नवीनीकरण किया जाएगा। यदि जानकारी आपको अच्छा लगे तो लाइक करें और इसी तरह से जुड़े इसी से जुड़े और नई नई अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब बटन को भी दबा लें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाएं और यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें।